बुराई की हार, खुशियों का त्योहार, प्यार की बौछार, मिठाइयों की बहार, लेकर आ गए हम फिर एक बार इस रविवार हमारा बाल कार्यक्रम। तो मैं हूँ आपकी दोस्त सोनल।
मैं हूँ प्रेक्षा।
मैं हूँ अविका।
मैं हूँ शिविका।
मैं हूँ आपका चुलबुल दोस्त ऋषि।
मैं हूँ आपका दोस्त विहान।
मैं हूँ आपका दोस्त विघ्नेश।
तो दोस्तों, आज हमारे साथ एक छोटे से साथी जुड़े हैं, चलिए पूछते हैं उनका नाम। तो आपका नाम क्या है?
विघ्नेश।
और आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
नर्सरी।
अच्छा विघ्नेश, आज आप हमें क्या सुनाने जा रहे हैं? तो सुनाइए।
जो भी काम करो तुम बच्चों बड़ी लगन से करना, करते करते मिले सफलता याद से तुम रखना। जो भी काम हाथ में लो तुम छोड़ो नहीं अधूरा, तन मन से जो लग जाओगे निश्चय होगा पूरा। रस्सी के आने जाने से पत्थर भी घिस जाए, कौन सा काम ऐसा है जग में जो करने से ना आए। धन्यवाद।
अरे वाह विघ्नेश, आपने तो बड़ी अच्छी कविता सुनाई। अच्छा दोस्तों, पहले ये बताओ, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये नारा किसने दिया था?
सुभाष सुभाष चंद्र बोस ने।
बिल्कुल ठीक, ये नारा सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था, जो उस समय बहुत प्रचलित हुआ था। भारतवासी उन्हें प्यार से नेताजी भी बुलाते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारत के स्वतंत्रता संग्राम के सबसे बड़े नेता थे।
उनका जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को हुआ था।
द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने जापान के सहयोग से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था।
आज़ाद हिंद फौज का गठन पहली बार 1942 में हुआ था, जिसका लक्ष्य अंग्रेजों से लड़कर भारत को स्वतंत्रता दिलाना था।
हम्म, तुमने बिल्कुल सही कहा। और 21 अक्टूबर 1943 को बोस ने आज़ाद हिंद फौज के सर्वोच्च सेनापति की हैसियत से स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार बनाई। 1944 को आज़ाद हिंद फौज ने अंग्रेजों पर आक्रमण किया और कुछ भारतीय प्रदेशों को अंग्रेजों से मुक्त भी करा लिया था। 6 जुलाई 1944 को उन्होंने रंगून रेडियो स्टेशन से महात्मा गांधी के नाम एक प्रसारण जारी किया, जिसमें उन्होंने इस युद्ध में विजय के लिए उनका आशीर्वाद और शुभकामनाएं मांगी थी।
और दोस्तों, साथ ही साथ आज़ाद हिंद फौज के कैप्टन थे राम सिंह, और महिला कमांडर थी लक्ष्मीबाई सहगल। तो दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज के कैप्टन राम सिंह ने एक बहुत ही प्रसिद्ध गाना लिखा था, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा।
हम्म, तुमने बिल्कुल सही कहा शिविका। दोस्तों, आज़ाद हिंद सरकार के 75 वर्ष पूर्ण होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लाल किले पर झंडा फहराया। नेताजी की 125वीं जयंती को, जिसे भारत सरकार के निर्णय के तहत पराक्रम दिवस के रूप में मनाया गया, और 8 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में राजपथ, जिसे अब हम कर्तव्य पथ कहते हैं, यहाँ पर नेताजी के विशाल प्रतिमा लगाई गई है। माताएं अपने बेटों को सुभाष का नाम देने में गर्व का अनुभव करने लगी। घर घर पर नेताजी के चित्र दिखाई देने लगे थे। तो ऐसे थे हमारे महान नेताजी सुभाष चंद्र बोस।
नमस्कार, मेरा नाम मुदिता है और आज मैं सुभाष चंद्र बोस पे एक प्रसंग सुनाने जा रही हूँ। जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस पढ़ाई करते थे तो उनके साथ कई मित्र भी थे। एक बार उनके एक मित्र को चेचक हो गया। वह मित्र हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करते थे। जब हॉस्टल में रहने वालों को इस बात का पता चला तो वह एक एक करके हॉस्टल छोड़कर चले गए। जब ये बात नेताजी को पता चली तो वह तुरंत अपने उस मित्र के पास पहुँचे और उनका इलाज शुरू करवाया। जब नेताजी के पिता को यह बात पता चली तो उन्होंने कहा कि यह बीमारी संक्रामक है, तुम भी इससे बीमार हो सकते हो, इसलिए सावधान रहना। नेताजी ने जवाब दिया, पिताजी, संकट की घड़ी में अगर मैं अपने मित्र की सहायता नहीं करूंगा तो कौन करेगा? मैं अपने दोस्त को कभी भी संकट की घड़ी में अकेला नहीं छोड़ सकता। नेताजी की बात सुनकर उनके पिता ने कहा, मुझे गर्व है कि तुम मेरे पुत्र हो।
तो सोनल, हमने बात बहुत कर ली। आज स्टूडियो रूम में हमारे साथ और भी बहुत सारे नन्हे दोस्त बैठे हैं। चलिए उनका नाम पूछते हैं। तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम ताशवी खंडेलवाल है। मैं कक्षा पाँच में पढ़ती हूँ। अब मैं स्वच्छ देश अभियान में एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। हाथ बटाए हम बच्चे भी स्वच्छ देश अभियान में केला खाए लेकिन छिलका फेंके कूड़ेदान में। खाकर चाट समोसा दोने कभी नहीं फैलाएँगे। देखो कूड़ादान रखा है, सबको ये बतलाएँगे। हम बच्चे हैं वीर सिपाही, दुश्मन से टकराते, कूड़ा करकट और गंदगी हमें देख घबराते। धन्यवाद।
हमारे साथ और भी बहुत सारे नन्हे दोस्त बैठे हैं।
हेलो, मेरा नाम है सरात्मिका अभिषेक नागा। मैं कक्षा टू में पढ़ती हूँ।
और आज आप हमें क्या सुनाने जा रही है?
प्रभु आप बसे वृंदावन में।
तो चलिए सुनते हैं।
प्रभु आप बसे वृंदावन में, मेरी उम्र गुजर गई गोकुल में। प्रभु आप बसे वृंदावन में, मेरी उम्र गुजर गई गोकुल में। प्रभु रस्ते में बाग लगा देना, प्रभु रस्ते में बाग लगा देना, प्रभु रस्ते में बाग लगा देना, प्रभु रस्ते में बाग लगा देना। फूल तोड़ूंगी अकेले तुम आ जाना, फूल तोड़ूंगी अकेले तुम आ जाना। प्रभु आप बसे वृंदावन में, मेरी उम्र गुजर गई गोकुल में। प्रभु रस्ते में कुआ खुदा देना, प्रभु रस्ते में कुआ खुदा देना। जल भरूंगी अकेले तुम आ जाना। प्रभु आप बसे वृंदावन में, मेरी उम्र गुजर गई गोकुल में। प्रभु आप बसे वृंदावन में, मेरी उम्र गुजर गई गोकुल में।
अरे वाह स्वरात्मिका, आपने तो बहुत अच्छा गीत सुनाया। तो दोस्तों, अब हमारे साथ जुड़े हैं हमारे एक और साथी, तो चलिए पूछते हैं उनसे उनका नाम। तो आपका नाम क्या है?
मेरा नाम एकाक्ष कनकानी है। हम सभी को स्वच्छता प्रिय है। इसी से उत्प्रोत एक प्रेरक प्रसंग जिसमें डॉक्टर अब्दुल कलाम जी की स्वच्छता अभियान की कहानी है, आज आपके लिए लाया हूँ। एक बार डॉक्टर कलाम एक गांव में गए। वहां उन्होंने देखा कि गांव की सड़कें और घर गंदे थे। उन्होंने गांव के लोगों से कहा, आपका गांव बहुत गंदा है, आप इसे साफ करने के लिए कुछ करते क्यों नहीं? गांव के एक बुजुर्ग ने कहा, हमारे पास साफ सफाई के लिए समय नहीं है, हम बहुत गरीब हैं। डॉक्टर कलाम ने कहा, गरीबी स्वच्छता की कमी का कारण नहीं हो सकती। स्वच्छता हमारी संस्कृति और आत्मसम्मान का हिस्सा है। इसके बाद डॉक्टर कलाम ने खुद ही झाड़ू लेकर सड़कों की सफाई करना शुरू कर दी। गांव के लोग दंग रह गए और उन्होंने भी डॉक्टर कलाम के साथ मिलकर सफाई की। जल्द ही पूरा गांव साफ सुथरा हो गया। डॉक्टर कलाम का कहना था स्वच्छता एक नैतिक मूल्य है। यह हमारे शरीर, मन और आत्म की शुद्धता का प्रतीक है। मित्रों, आपको भी सीख मिली होगी। आशा करता हूँ आपको यह प्रसंग अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।
मेरा नाम विहान उमेश कुंभार है। मैं पांचवी कक्षा में पढ़ता हूँ।
अच्छा विहान, आज आप हमें क्या सुनाने जा रहे हैं?
मैं पहेलियाँ सुनाने जा रहा हूँ।
तो पूछिए।
कहीं दूध फैला धरती पर, कहीं दही फैलाया है, या धरती पर भात किसी ने ढेरों ढेर बिछाया है, या सफेद कागज से धरती सबकी सब है मड़ी हुई, अब जवाब भी दो तुम इसका शोभा कितनी बड़ी हुई। इसका जवाब बताओ।
हम्म, इसका क्या उत्तर बर्फ है?
क्या मैं बताऊं?
पानी है?
नहीं।
बादल?
नहीं।
कृष्णा?
नहीं।
अरे तो तुम ही बता दो, हमसे तो हो नहीं रहा है।
इसका उत्तर है चांदनी। मैं तुमसे और एक पहेली पूछता हूँ।
पूछो।
अब थोड़ा आसान पूछना।
बोले मोर शोर के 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 खुश हो गए किसान, ऐसा क्या हो गया छेड़ते जो मेंढक भी तान।
बरसात।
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 सही जवाब।
अब मैं भी कुछ पहेलियाँ पूछूं?
पूछो।
नहीं, अभी मेरी एक रह रही है।
अच्छा ठीक है विहान, तुम ही पूछ लो।
गर्मी में तो खूब चली में करती ठंडा पानी, पर जाड़े में मुझे देखकर होती है हैरानी। कोई जवाब बता सकता है?
क्या इसका उत्तर बर्फ है?
फ्रिज।
सही जवाब। एक बार जोरदार तालियां दो।
अच्छा विहान, अब तुमने हमसे बहुत पहेलियाँ पूछ ली, अब मेरी बारी है आप सभी से पूछने की।
अरे भाई हम भी तो हैं, हमें भी तो मौका दो।
पहले मेरी पहेली का उत्तर तो दे दो।
ठीक है।
अच्छा बताओ, वह क्या चीज है जिसे हम दिन की रोशनी में भी नहीं देख पाते?
क्या उसका उत्तर चांद है?
इसका सही उत्तर है अंधेरा।
अब मेरी बारी।
अरे रुको, अभी मेरा एक और पहेली रहती है। अगर अमेरिका में किसी बच्चे का जन्म होगा तो उस बच्चे के दांतों का रंग कैसा होगा?
मैं बताऊं?
हाँ बताओ।
जब कोई बच्चा जन्म लेता है तो उसके तो दांत ही नहीं होते।
हम्म, बिल्कुल सही कहा शिविका। अच्छा एक और प्रश्न।
सोनल, तुमने दो पूछ लिया, अब मेरी बारी है।
पूछो पूछो।
हरा चोर लाल मकान, उसमें बैठा काला शैतान, गर्मी में वह दिखता, सर्दी में गायब हो जाता।
मैं बताऊं?
हाँ बताओ बताओ।
तरबूज।
बिल्कुल सही जवाब। वह क्या है जो ऊपर से फेंक देते हैं और अंदर से पका लेते हैं, और पकने के बाद अंदर से फेंक देते हैं और ऊपर से खा लेते हैं?
क्या उसका सही जवाब अंडा है?
उसका सही जवाब भुट्टा है।
हाँ हाँ बिल्कुल सही जवाब।
ऐसा क्या है जो कभी पुराना नहीं होता, चाहे आप इसे हर दिन इस्तेमाल करें?
क्या मैं बताऊं?
हाँ।
क्या वो ज्ञान है?
बिल्कुल सही। ऐसी कौन सी चीज है जो जितनी ज्यादा बढ़ाओगे उतनी छोटी हो जाएगी?
उम्र?
ये तो नहीं है।
ओहो, इतना मुश्किल सवाल, तुम ही बता दो।
इसका सही उत्तर होगा रबर बैंड।
अच्छा अविका, बहुत हो गई पहेलियाँ, अब कुछ चुटकुले हो जाएं। अंग्रेज, what is this? हलवाई, this is दही। अंग्रेज, what is दही? हलवाई, milk sleep at night, morning become tight. अब दूसरा चुटकुला। पप्पू, कल मैंने एक रॉकेट छोड़ा था जो सीधा सूरज से टकरा गया। बंटी, फिर क्या हुआ? पप्पू, फिर मेरी पिटाई हुई। बंटी, किसने पीटा? पप्पू, सूरज की मम्मी ने यार।
अच्छा, मेरे पास भी मजेदार चुटकुले हैं, चलो सुनाता हूँ। पप्पू जलेबी बेच रहा था, लेकिन कह रहा था आलू ले लो आलू। राहगीर, लेकिन ये तो जलेबी है। पप्पू, चुप हो जा वरना मक्खियाँ आ जाएंगी। <laughs> अच्छा, मेरा दूसरा चुटकुला। इंटरव्यूअर, जिंदगी में कोई मुश्किल आई तो क्या करोगे? स्मार्ट लड़का, सर किसान के पास जाऊंगा। इंटरव्यूअर, क्यों? स्मार्ट लड़का, क्योंकि उसके पास हल है। इंटरव्यूअर बेचारा बेहोश होकर गिर पड़ा।
अच्छा अविका, क्या तुम्हारे पास कोई जोक है?
मम्मी, तुमने मेरा फोन क्यों उठाया? बच्चा, क्योंकि फोन ने कहा पिक मी अप और मैं तो आज्ञाकारी हूँ ना। <laughs> बहुत हो गए चुटकुले, अब मेरी एक पहेली सुन लो।
अरे पूछो तो सही।
हाँ हाँ,
हाँ हाँ पूछो।
पंद्रह दिन तक रात अंधेरी, पंद्रह दिन उजियाली, कौन उजाला लेकर आता, होती रात निराली।
इसका उत्तर चांद है।
हाँ प्रेक्षा, तुम्हारा जवाब बिल्कुल सही है।
अच्छा प्रेक्षा, यूनाइटेड नेशन दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है और यूनाइटेड नेशन दिवस को संयुक्त राष्ट्र दिवस भी कहते हैं। और अब इसी से कुछ जुड़े प्रश्न पार्थ गुप्ता हमसे पूछने जा रहे हैं। चलो देखते हैं हमें कितने सही उत्तर आते हैं और कितने गलत। क्या तुम तैयार हो उत्तर देने के लिए?
हाँ हाँ, हम सभी तैयार हैं।
हाँ हाँ, हम सभी तैयार हैं।
तो चलो।
आओ बच्चों, खेलें प्रश्नों का अलबेला खेल। ज्ञानवर्धक प्रश्नों से करवाता हूं तुम्हारा मेल। मैं करूंगा प्रश्नों की बौछार, तुम देना उत्तर की फुहार। बच्चों, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस है आने वाला। यह दिन इतिहास में है बहुत ही निराला। तो चलो आज इसी विषय पर शुरू करते हैं प्रश्न उत्तर का सिलसिला। बच्चों, यह न सोचना विषय थोड़ा कठिन है मिला। तो बच्चों, मेरा पहला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कौन से सन में हुई थी? तो कौन सा बच्चा बताएगा?
हाँ, मुझे इसका उत्तर मालूम है। मेरा नाम कायरा है। मैंने इस प्रश्न का उत्तर अपनी सोशल साइंस की किताब में पढ़ा था। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी।
बिल्कुल सही कायरा।
अच्छा बच्चों, आपको पता है संयुक्त राष्ट्र संघ एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को को बनाए रखना है और राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंध विकसित करना, सामाजिक प्रगति और मानव अधिकारों को बढ़ावा देना भी संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य है। अच्छा बच्चों, मेरा दूसरा प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने सदस्य देश हैं? कौन जवाब देगा? अच्छा चलो तुम जवाब दो।
मेरा नाम टिशा है। भैया, मुझे तो इसका उत्तर आता ही नहीं है, पर मेरी दीदी को जरूर आता होगा।
हाँ, मुझे आता है। मेरा नाम डीवा है और इस प्रश्न का उत्तर है, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के 193 सदस्य देश हैं।
यह बताओ, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सबसे आगे बैठे हो ना, इसका उत्तर तुम दो।
भैया, ये प्रश्न तो बहुत मुश्किल है, ये तो मैंने कहीं पढ़े ही नहीं है। मेरी किताब में तो अभी ये आया ही नहीं है।
भैया, मुझे इस सवाल का उत्तर भी मालूम है। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में स्थित है।
शाबाश कायरा।
अरे कायरा दीदी, आप तो बड़ी होशियार हैं।
बच्चों, अब यह बताओ, संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रमुख संस्था कौन सी है? कौन बताएगा? हाथ ऊपर करो। अच्छा, तुम बताओगे? चलो बताओ।
पार्थ भैया, मैं समर्थ। इसका उत्तर मैं बताता हूँ। संयुक्त राष्ट्र की प्रमुख संस्था महासभा है, जिसे इंग्लिश में जनरल असेंबली कहा जाता है।
समर्थ, बहुत अच्छा, तुमने सही जवाब दिया।
समर्थ भैया, आपने तो बहुत अच्छा बताया है।
अच्छा बच्चों, एक कठिन प्रश्न पूछूं? चलो यह बताओ, संयुक्त राष्ट्र का उद्देश्य मानव अधिकारों की रक्षा के लिए कौन सा दस्तावेज है? कौन सा होशियार बच्चा बताएगा?
मेरा नाम अनघ मंगला है। पार्थ भैया, प्रश्न थोड़ा कठिन है, लेकिन मुझे इसका जवाब आता है। प्रश्न का जवाब है मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं universal declaration of human rights.
बहुत बढ़िया, सब तालियां बजाओ। अब यह बताओ, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी का मुख्य कार्य क्या है?
मेरा नाम सानिध्य है। अरे वाह भैया, ये तो बहुत ही मजेदार प्रश्न है, पर इसका जवाब मुझे आता है। यूएनडीपी का मुख्य कार्य वैश्विक विकास को बढ़ावा देना और गरीब देशों में विकासात्मक सहायता प्रदान करना है।
शाबाश, बहुत बढ़िया।
चलो बच्चों, तुमसे मैं एक प्रश्न और पूछता हूँ। यह बताओ, संयुक्त राष्ट्र का शांति रक्षा कार्य यानी पीस कीपिंग कैसे होता है?
मेरा नाम एकाक्ष कनकानी है। पार्थ भैया, आप तो चुन चुनकर इतने रोचक प्रश्न लाए हो, और अगर आपको लग रहा हो कि यह हमारे लिए कठिन है तो मैं आपको बता दूं, ये प्रश्न हम बच्चों के लिए बहुत ही मजेदार और आसान है, और आपके इस प्रश्न का उत्तर तो मैं ही दूंगा। संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षा कार्य में विभिन्न देशों के सैनिक और पुलिस बल भेजे जाते हैं ताकि संघर्ष क्षेत्रों में शांति बनाए रखी जा सके।
शाबाश, तुमने तो बहुत बढ़िया उत्तर दिया। वाह, क्या बात है। अरे सब तालियां बजाओ।
आकाश भैया, आप तो बहुत होशियार हो।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में कितने स्थायी सदस्य हैं? बच्चों, यह प्रश्न थोड़ा मुश्किल है, लेकिन जरा दिमाग पर जोर लगाओ और उत्तर दो।
हाँ भैया, यह थोड़ा कठिन प्रश्न है, पर मुझे इसका उत्तर पता है क्योंकि इसके बारे में मैंने पढ़ा है। सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी सदस्य हैं: अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम।
बिल्कुल सही। अब मैं आपको एक जानकारी देता हूँ। संयुक्त राष्ट्र संघ के छह प्रमुख अंग हैं: महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद और न्यास परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय। बच्चों, आपको पता है जनरल असेंबली का पहला सत्र 10 जनवरी 1946 को लंदन में हुआ था। और बच्चों, योग दिवस के प्रस्ताव का समर्थन कुल 175 देशों ने किया था। यह सब मैं आपको एक जानकारी के लिए बता रहा हूँ, इसे याद रखना। आज की प्रश्नोत्तरी का समापन अब हम यहीं करते हैं।
आज की प्रश्नोत्तरी में बहुत मजा आया। आज की प्रश्नोत्तरी से हमने बहुत कुछ सीखा।
आज की इस प्रश्नोत्तरी से मुझे बहुत सारी जानकारी मिली।
Thank you भैया।
आप सबने बहुत अच्छे उत्तर दिए। इसी बात पर अपने आप के लिए तालियां बजाइए।
वाह, यह प्रश्नोत्तरी तो बड़ी मजेदार रही। दोस्तों, मैं तुम सबको एक कविता सुनाऊं?
हाँ हाँ,
सुनाओ।
देश एकता बहुत जरूरी, आपस में मत रखना दूरी। जाति धर्म का भेद न पालो, समरसता में खुद को ढालो। आपस में अब कभी न लड़ना, मन मुटाव में कभी न पड़ना।
अच्छा दोस्तों, अब मेरे पास भी एक कविता है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गूथे माला में एक है। प्यारे प्यारे फूल गूथे माला में एक है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। गंगा जमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी, गंगा जमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी, जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है। जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। हुलस रहा माटी का कण कण, उमड़ रही रसधार है। त्योहारों का देश हमारा, हमको इससे प्यार है। आज़ादी के दिवस तिरंगा घर घर पर लहराता है, वीर शहीदों की गाथाएँ हमको याद दिलाता है। मन भावों से भर जाता है, माँ की जय जयकार है। त्योहारों का देश हमारा, हमको इससे प्यार है। राष्ट्रीय एकता दिवस हमारे लिए महत्वपूर्ण दिन है। इस दिन हमें देश की एकता और अखंडता के लिए संकल्पित होना चाहिए। हमें यह याद रखना चाहिए कि हम सभी एक ही देश के नागरिक हैं और हमें एक साथ मिलकर काम करना चाहिए।
चलिए मैं अब आप सभी को एक कविता सुनाती हूँ। जला अस्थियां बारी बारी, चिटकाई जिनमें चिंगारी, जो चढ़ गए पुण्यवेदी पर लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज उनकी जय बोल। जो अगणित लघुदीप हमारे, तूफानों में एक किनारे, जल जलाकर बुझ गए किसी दिन, मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल, कलम आज उनकी जय बोल। पीकर जिनकी लाल शिखाएँ, उगल रही सौ लपट दिशाएँ, जिनकी सिंहनाद से सहमी, धरती रही अभी तक डोल, कलम आज उनकी जय बोल।
अरे वाह प्रेक्षा, तुमने तो बहुत अच्छी कविता सुनाई। अब मेरे पास भी एक प्रेरणादायी कहानी है जिसका नाम है वीर योद्धा अभिमन्यु। महाभारत एक ऐसा युद्ध जो धर्म की रक्षा के लिए लड़ा गया था।
यह युद्ध कौरव और पांडवों के बीच लड़ा गया था। महाभारत युद्ध के दौरान ऐसी कई घटनाएँ घटित हुई जो आज भी लोगों के लिए शिक्षा देने का काम करती हैं। महाभारत युद्ध कुरुक्षेत्र में लड़ा गया था। इस युद्ध में करोड़ों योद्धा सैनिक वीर गति को प्राप्त हुए थे। महाभारत का एक ऐसा योद्धा जिसने 16 वर्ष की आयु में अपने पराक्रम से कौरवों की सेना के छक्के छुड़ा दिए थे और इस योद्धा का नाम था अभिमन्यु। चाप चढ़ाकर धनुवा पर रण की हुंकार लगाई थी, शत्रु की कौरव सेना में तब बाढ़ रक्त की आई थी। अभिमन्यु को चंद्रदेव के पुत्र वर्चा का अवतार माना जाता है। इसका कारण यह है कि एक बार स्वर्ग लोक में सभी देवों को अपने पुत्र धरती पर भेजने थे। चंद्रदेव से भी उनका पुत्र धरती पर भेजने के लिए कहा गया था, परंतु चंद्रदेव ने कहा, मैं अपने पुत्र से दूर रहने का वियोग नहीं सहन कर सकता। देवताओं के अनुरोध करने पर चंद्रमा ने कहा, ठीक है, मैं अपने पुत्र को केवल 16 वर्ष की आयु तक भेज सकता हूँ, उसके पश्चात मुझे अपना पुत्र पुनः वापस चाहिए। कथानुसार अभिमन्यु ने महाभारत के नायक अर्जुन और सुभद्रा, जो बलराम व श्री कृष्ण की बहन थी, के पुत्र रूप में जन्म लिया। अभिमन्यु ने अपनी माता सुभद्रा की कोख में रहते हुए अर्जुन के मुख से चक्रव्यूह भेदन का रहस्य जान लिया था, परंतु सुभद्रा के बीच में ही निद्रा मग्न होने से वह चक्रव्यूह से बाहर आने की विधि ना जान पाए। चक्रव्यूह एक ऐसा बहुस्तरीय रक्षात्मक सैन्य संरचना है जिसका प्रयोग बड़े बड़े योद्धाओं को चारों ओर से घेरने के लिए किया जाता है। महाभारत में इस व्यूह का प्रयोग कौरवों के प्रधान सेनापति गुरु द्रोणाचार्य ने धर्मराज युधिष्ठिर को बंदी बनाने के लिए किया था, लेकिन अभिमन्यु ने युधिष्ठिर की रक्षा के लिए चक्रव्यूह भेदन के लिए संकल्प लिया और अद्भुत साहस और पराक्रम दिखाते हुए चक्रव्यूह में अकेले ही प्रवेश कर गए। वह लगातार लड़ते हुए चक्रव्यूह को भेदते चले गए। अभिमन्यु ने चक्रव्यूह के छह चरण पार कर लिए थे। युद्ध के दौरान अभिमन्यु ने दुर्योधन के पुत्र लक्ष्मण का वध कर दिया, जिस कारण दुर्योधन का गुस्सा सातवें आसमान पर जा पहुंचा। युद्ध में हाहाकार मच गया। दुर्योधन ने युद्ध के सारे के सारे नियम कायदे किनारे रखते हुए कर्ण और द्रोणाचार्य समेत सात महारथियों के साथ अभिमन्यु को चारों ओर से घेर दिया, परंतु अभिमन्यु पूरी ताकत से लड़ते रहे। उन्होंने अभिमन्यु के रथ के घोड़े भी मार दिए और चारों तरफ से ताबड़तोड़ वार किया। अभिमन्यु ने हार नहीं मानी। उसने अपने रथ के पहिए को सुरक्षा कवच के रूप में उठा लिया और फिर युद्ध करने लगे। उस अंतिम शस्त्र पर सबने मिलकर वार किया। अब अभिमन्यु निहत्था था। उसके सामने शत्रुओं का दस्ता था, सामने उसके मृत्यु खड़ी थी। इतने में दुशासन पुत्र ने अभिमन्यु के सिर के पीछे से वार किया। भूमि पर गिरते हुए अभिमन्यु बोले, ये मेरा दुर्भाग्य है कि मैं आप जैसे कायरों के हाथों वीर गति को प्राप्त हुआ हूँ। पिताश्री, सूर्य अस्त के उपरांत यहाँ आकर इस भूमि से पूछेगा कि आपका पुत्र इन कायर महारथियों से कैसे लड़ा। आप आचार्य हैं। हे गुरु श्रेष्ठ, क्या यही योद्धा का धर्म है कि एक साथ इतने योद्धा मिलकर एक निहत्थे योद्धा पर वार करे? हे भरद्वाज पुत्र, हे परशुराम शिष्य, क्या यही आपकी रणनीति है? अंतिम क्षणों में कर्ण अभिमन्यु से बोला, बस पुत्र, बस, शांत हो जाओ। विश्व के सर्वश्रेष्ठ योद्धा की पदवी ना मुझे मिलेगी ना अर्जुन को। वह सम्मान तुमने हमसे छीन लिया है पुत्र। आज महाभारत हार गई, परंतु तुम जीत गए महावीर। अब मुक्त हो जाओ पुत्र, अब मुक्त हो जाओ। अभिमन्यु के अंतिम शब्द, हे मृत्यु, तैयार यदि तू आने को, प्रसन्न मुख आ, प्रसन्न मुख आ। हे तात, हे मातु, अभिमन्यु का अंतिम प्रणाम। इस तरह वीर योद्धा पराक्रमी अभिमन्यु हमेशा के लिए एक संदेश छोड़ गए कि हिम्मत से हारना मगर हिम्मत कभी मत हारना। धन्यवाद।
वाह सोनल, यह कहानी तो बहुत ही अच्छी और प्रेरणादायक थी। तो दोस्तों, समय आ गया है आपसे विदा लेने का।
तो मिलते हैं हम इसी फ्रीक्वेंसी पर, इसी समय और इसी दिन। तो दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद।
जय हिंद।